नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। माता lakshmi जो विष्णु पत्नी है, जो सदा भक्तों को फल देने वाली है, उन्हें पुराणों और शास्त्रों में चंचल कहा गया है, जो धन रूप में कभी भी किसी एक व्यक्ति के पास नहीं ठहरती, वो पानी के बहाव की तरह ही हमेशा स्थान बदलती रहती है। लेकिन इस दुनिया में कुछ ऐसे भी मनुष्य होते हैं जिनके पास धन रूप में lakshmi कभी नहीं आती है, यानी कि ये लोग हमेशा गरीबी रहते हैं, ये कभी अमीर नहीं बन सकते। और इसके पीछे की वजह होती है वह लोग स्वयं। प्राचीन ग्रंथों में ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जिनके पास धन lakshmi कभी नहीं आती है। आज हम आपको उन्हीं लोगों के बारे में बताने जा रहे हैं। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार देवी lakshmi samudra manthan से उत्पन्न हुई थी और samudra manthan कोई साधारण कार्य नहीं था। पूरे देवता भी अकेले ये कार्य संपन्न नहीं कर सकते थे। इसके लिए उन्हें राक्षसों का सहारा लेना पड़ा था। अच्छाई यानी देवता और बुराई यानी राक्षस, इन दोनों ने मिलकर इस महाकठिन कार्य को पूर्ण किया और फलस्वरूप उन्हें बहुत कुछ प्राप्त हुआ। इस samudra manthan के दौरान हलाहल जैसा विष भी निकला और अमरता प्रदान करने वाला अमृत भी। इसलिए अगर माँ lakshmi को प्रसन्न करना है तो आपको अच्छाई और बुराई इन दोनों का सहारा लेना पड़ेगा। वो आपको किस तरह से करना है हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। इससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, अगर आप सच में देवी lakshmi को पाना चाहते हैं तो आपको स्वयं भगवान विष्णु की तरह ही बनना होगा और मन के महासागर का मंथन करना होगा। आपके मन की अच्छाई और बुराई दोनों की सहायता से सागर का मंथन करें, जैसे देवताओं और राक्षसों ने किया था, और बुद्धि के मंदरांचल पर्वत को कछुए की तरह शीतल स्वभाव और निर्मल मन से स्थिर रखने की कोशिश करें। भले ही सही और गलत विचार आपको भटकाने का कितना भी प्रयास क्यों न करे, उन्हें वासुकी नाग की तरह एक कठोर नियम में बांध कर रखे ताकि वह एक दूसरे पर हावी न हो। वासुकी नाग के मुख से निकलने वाली अग्नि की तरह ही अपने कठोर नियमों से बुरी आदतों पर प्रतिबंध लगाए और अच्छी आदतें ना छूटे इसका प्रयास करे। मनुष्य को देवता और दानवों का स्वरूप प्राप्त है, इसलिए अच्छाई और बुराई दोनों उसके अंदर विराजमान है। अब बस उसे अपने जीवन के इस महासागर का मंथन कर सफलता और सुख जैसे अमृत को प्राप्त करना है और साथ ही दुख और विपत्तियों से भरे हलाहल जैसे विष का भी सामना करना है। इसके लिए उसे महादेव जैसे दोस्त या जीवन साथी की आवश्यकता है। तो आइए जानते हैं कौन सी वो बुरी आदतें जिन पर आपको कठोर नियम लगाने हैं। पहली आदत है लालच। लालची व्यक्ति के पास देवी lakshmi कभी नहीं ठहरती। ऐसे लोगों के पास धन आता है और चला भी जाता है, इसलिए इनको सुख और चैन नहीं मिलता। ये लोग अधिक धन पाने की चाह में सदैव lakshmi को पाते हैं और खो देते हैं, इसलिए पैसा होने के बावजूद भी ये लोग सुखी नहीं रहते। इसलिए सुख के साथ समृद्धि पाने के लिए लालच का त्याग करना आवश्यक है। मन से किसी भी चीज का अत्यधिक लालच आपके मूल स्वभाव को नष्ट करता है और आपके अंदर तामसिक गुणों का विकास होने लगता है। इसलिए किसी महान तपस्वी की तरह लालच से मुक्त भी नहीं होना चाहिए और किसी दुष्ट की तरह अत्यधिक लालच भी नहीं करना चाहिए। किसी चीज के बारे में लालसा जरूर होनी चाहिए। दूसरी बात है व्यसन। देवता और दैत्य दोनों को व्यसनी कहा जाता है, लेकिन जिनके चरणों के समक्ष देवी लक्ष्मी सदैव विराजमान है। ऐसे श्री हरि विष्णु को किसी ग्रंथ में व्यसनी कहा गया है? नहीं। इसलिए अगर माँ लक्ष्मी की कृपा पानी है तो सर्व व्यसनों से, मन को ग्रासने वाली व्याधियों से मुक्त होकर ही जीवन व्यतीत करे। ये व्यसन आपके ऊपर हावी होते हैं और आपको ध्येय से भटकाते हैं। इसलिए आपकी जो भी बुरी आदतें हैं उनसे पहले छुटकारा पाए, उनके ऊपर कठोर नियमों से प्रतिबंध लगाए। तीसरी बात है गर्व। आप सभी को पता है, samudra manthan से देवराज इंद्र को पांच सिर वाला ऐरावत, अप्सराएं, पारिजात जैसी चीजें मिली और राक्षसों को उच्चैःश्रवा नाम का घोड़ा मिला। इन सभी चीजों को एक दूसरे से खुद को शक्तिशाली और बलशाली साबित करने के चिन्हों के रूप में देखा जा सकता है। लेकिन कामधेनु जैसी गाय सृष्टि रचयिता ब्रह्मा जी के पास गई, चंद्रमा जैसा शीतल ग्रह शिव जी के मस्तक में गया, कौस्तुभमणि, शारंगा, शंख और माता लक्ष्मी भगवान विष्णु जी के पास गए। इसलिए गर्व का त्याग करे, दिखावे के गुण को छोड़ दे, असलियत में ना होने पर भी स्वयं को दूसरों से ज्यादा अमीर या बलवान दिखाने की चेष्टा ना करे। चाहे कितना भी धन कमाए, विनम्रता से और सभ्यता से लोगों से बात करे, उन्माद ना दिखाए। ऐसा करने पर देवी लक्ष्मी स्वयं आपके पास दौड़ी चली आएगी। चौथी बात है स्त्री लंपट ना बने। जैसे ही धन्वंतरी देवता अमृत कलश लेकर आए, सारे दानव और दैत्य धन्वंतरी देवता के पीछे पड़ गए, लेकिन मोहिनी के रूप में मोहित होकर अमृत के पान से वंचित रह गए। इसलिए अगर अपना मन सदैव अपने ध्येय पर लगाए, पराई स्त्रियों से मोहित होकर ध्येय से ना भटके। देवी लक्ष्मी ऐसे घर में बिल्कुल भी प्रवेश नहीं करती जो स्त्रियों का सम्मान ना करता हो और हमेशा कामुकता से भरा हो। तो दोस्तों, ये थी वो चार बुरी आदतें जो आपको छोड़नी होगी। अगर माँ लक्ष्मी को पाना चाहते हैं तो इन आदतों से खुद को छुटकारा दिलाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और भी जानकारी वाले वीडियो देख सके। धन्यवाद।